नमस्ते, आपको स्वागत है आपके ही यूट्यूब चैनल पर seek the soul the truth lies within. और आज का दो सौ उनहत्तरवें दिन का ईश्वरीय वरदान परम पिता परमात्मा आज के वरदान में हमें उन शक्तियों के बारे में याद दिलाते हैं और उनको इस्तेमाल कैसे करना है और क्या समझना है उनके बारे में, जो कि आती है मेडिटेशन से या परमात्मा की याद में बैठने से, जिसको हम कहते हैं RAJYOGA MEDITATION। आप सीख सकते हैं इसको ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय में जा करके। तो आज के वरदान में परमपिता परमात्मा कहते क्या है, इसको हम देखेंगे और फिर इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो बाबा कहते हैं टॉपिक के हेडलाइन में, शक्तियों को करामत के बजाय कर्तव्य समझकर। करामत मतलब कि कोई चमत्कार, हम सोचते हैं ना, अरे मेरे को कैसे पता लग गया आगे क्या होने वाला था, ये तो चमत्कार हो गया, ये तो कोइंसिडेंस हो गया। तो परमात्मा कहते हैं शक्तियों को करामत के बजाय कर्तव्य समझकर प्रयोग करने वाले पूजन व गायन योग्य भव। किसी चीज़ की अगर शक्ति या किसी चीज़ की प्राप्ति होती है, अगर उसको हम सही काम में लगाएँगे तो लोग ऑब्वियसली वाह वाह करेंगे। तो गायन और पूजनीय योग्य भवा। तो इसके विस्तार में चलेंगे। याद द्वारा, याद मतलब मेडिटेशन द्वारा, परमात्मा की याद, उसको हम मेडिटेशन कहते हैं, द्वारा जो शक्तियों की प्राप्ति होती है उन्हें करामत समझकर प्रयोग नहीं करना, लेकिन कर्तव्य समझकर कार्य में लगाना। प्राप्तियाँ क्या-क्या होती हैं? हमें होती है परखने की शक्ति कि ये क्या सही है क्या गलत है, ये हम परख पाते हैं। ये शक्ति मिलती है एक्सपीरियंस से मिलती है, और साथ-साथ और कौन सी शक्ति मिलती है? सहन करने की शक्ति मिलती है, सामना करने की शक्ति मिलती है। कोई भी चीज़ आ जाए, विकराल रूप में आपके सामने खड़े हो जाए, कोई प्रॉब्लम बहुत बड़ी, उसको आप सामना कर पाते हो, लेकिन और आत्मा उसमें घबरा जाती हैं। और फिर परमात्मा ने कहा है आपको डिसीजन मेकिंग पावर, मतलब कि आपको निर्णय करने की शक्ति भी आ जाती है। तो ये शक्तियाँ तब मिलती हैं जब आप मेडिटेशन करते हो। तो उस समय जब बिल्कुल क्लैरिटी होती है बुद्धि में, तो आप ये मत समझो कि अरे ये तो जादू हो गया, अरे मैंने ये डिसीजन बड़े आराम से ले लिया, अरे मैंने ये सामना बड़े आराम से कर लिया, अरे वाह। परमात्मा कहते हैं उसको उपयोग करो, प्रयोग करो, औरों के लिए भी, अपने लिए भी, औरों का जीवन भी सुखी बनाओ, अपना जीवन भी सुखी बनाओ इसको इस्तेमाल करके। हम स्टार्टिंग में जब मेडिटेशन करते हैं तो हम अपने लिए यूज़ करते हैं, हम अपने जीवन को सुखी बनाते हैं, क्योंकि फिर उसके बाद में जाकर के हम औरों के जीवन को भी सुखी बना सकते हैं। लेकिन केवल अपने ही प्रयोग में लगा लिया, अपने लिए ही सब कुछ कर लिया, औरों का जीवन सुखी नहीं बनाया, तो परमात्मा कहते हैं वो शक्तियाँ बढ़ती नहीं है, शक्तियाँ बांटने से बढ़ती हैं। फिर परमात्मा कहते हैं उन मनुष्यों के पास रिद्धि सिद्धि की करामत होती है, जो कि रिद्धि सिद्धि करते हैं, है ना, वूडू करते हैं, जिनके पास में तांत्रिक इज्म होता है, जिनके पास में शक्तियां होती है, वो क्या करते हैं, रिद्धि सिद्धि की करामत होती है। लेकिन आपके पास है श्रीमत कि हमें गलत तरीके से इसको इस्तेमाल नहीं करना है। जहां गलत तरीके से इस्तेमाल किया वहां ये शक्तियां कम होती जाती हैं।
तो अगर हमने मैनिपुलेशन के लिए यूज़ किया इन शक्तियों को, हमें आगे दूरदर्शिता मिल जाती है, हम आगे देख पाते हैं क्या क्या होने वाला है, क्या क्या हो सकता है। लेकिन उसको अगर हमने मैनिपुलेशन अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल किया, किसी और को गलत दिशा में भेज दिया, अपना फ़ायदा करा लिया, तो वो सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं, शक्तियाँ ख़त्म हो जाती है, पाप बढ़ने शुरू होते हैं क्योंकि हमने श्रीमत पे नहीं यूज़ करी। श्रीमत से शक्तियाँ ज़रूर आती हैं, इसलिए संकल्प से कर्तव्य सिद्ध होते हैं। आप सोचोगे और हो जाएगा। अगर आप प्योरिटी रखोगे तो आपके जो थॉट्स होते हैं वो आपके सोचने से ही चारों तरफ वाइब्रेशन फैल जाती है और आपके काम होने शुरू हो जाते हैं। छोटे छोटे से लेकर बड़े बड़े काम आपके शुरू हो जाते हैं होने। आपको सिर्फ सोचना पड़ता है, इतनी पावर आती है आपके थॉट्स में। संकल्प से किसको कार्य की प्रेरणा दे सकते हो? आप संकल्प से औरों के द्वारा वो कार्य करवा सकते हो, इतनी शक्ति आती है। ये भी शक्ति है, लेकिन श्रीमत में जब अपनी मनमत मिक्स ना हो तब गायन और पूजन योग्य बनेंगे। मतलब कि ये शक्ति में अपना मिक्स कर लिया, मेरा फायदा क्या है, मैं ये शक्ति मिली हुई मेरे को मेडिटेशन से, मैं इसको ऐसे ऐसे करके अपना फायदा कर लूँ और बाकी की चिंता नहीं है मेरे को, बाकी अपने रास्ते मैं अपने रास्ते, ऐसे नहीं। परमात्मा कहते हैं वहां पर अगर आप अपने लिए ही सब कुछ करोगे और औरों को मैनिपुलेट करोगे तो फिर पूजन और गायन नहीं होगा आपका, बेइज्जती होगी, आपको लोग नीचा समझेंगे, आपको लोग सोचेंगे कि आपने तो सिर्फ अपने लिए सब कुछ कर लिया, तो उसका गायन कौन करता है, उसका पूजन कौन करता है। तो ये जो शक्तियाँ मिलती है मेडिटेशन से, इससे आप हम मिलकर के औरों की मदद करें, औरों का दिन, औरों का जीवन भला करें और बेहतर करें, तब जाकर के गायन और पूजनीय बन सकते हैं। याद है ना, दुआएं कमानी है, बददुआएं नहीं। तो छोटा नहीं सोचना है, आगे का सोचना है, अपना सिर्फ फायदा उठा लिया वो नहीं। तो ये शक्तियाँ क्या है और मिलती कैसे है और उनको महसूस क्या करें, ये सब कुछ आप ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय में आकर के सीख सकते हैं और आस्ते आस्ते अपने अंदर भर सकते हैं। जितनी प्योरिटी, जितना मेडिटेशन, जितना लिंक परमपिता परमात्मा से अच्छा, उतनी शक्ति बढ़ती जाएगी। तो आज का आपका ये दिन शुभ हो, सुखी रहे, स्वस्थ रहे। ओम शांति।